नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका इस चैनल में। आज हम एक नया टॉपिक लेके आए हैं, पूर्ति और पूर्ति का नियम, Supply, Law of supply. ठीक है, इससे रिलेटेड अपन कुछ टॉपिक पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे पूर्ति क्या होती है। ठीक है, Supply को अपन कैसे डिफाइन कर सकते हैं। Supply, जैसे अपन मांग को डिफाइन करते हैं तो मांग का जो संबंध होता है किसी एक तो कीमत से होता है और एक समय से होता है। तो सेम ऐसा कैसा पूर्ति जो है उसका संबंध भी कीमत और समय दोनों से होता है। और इसका जो संबंध है वो किससे होता है? उत्पादकों से, जो वस्तुओं सेवाओं का निर्माण करते हैं। तो इस आधार पर अगर देखा जाए तो पूर्ति को हम कैसे परिभाषित कर सकते हैं? पूर्ति किसी वस्तु की वह मात्रा होती है जिसे उत्पादक या विक्रेता किसी समय में विभिन्न कीमतों पर या निश्चित कीमत पर बेचने को तैयार रहता है। ठीक है, क्या होती है पूर्ति? तो किसी समय में उत्पादक वस्तु की जिस मात्रा को बेचना चाहता है उसे हम कहते हैं पूर्ति कहते हैं। तो पूर्ति का संबंध किससे होता है? एक निश्चित समय और कीमत के साथ में होता है। ठीक है, या हम कह सकते हैं कि पूर्ति स्टॉक का वह भाग है जिसे उत्पादक निश्चित अवधि में बेचने के लिए तैयार रहता है। ठीक है, अब हम देखते हैं कि उत्पादक या विक्रेता किसी वस्तु की पूर्ति ज़्यादा करेगा या कम, उससे कौन-कौन से तत्व प्रभावित करते हैं। तो पूर्ति को प्रभावित करने वाले तत्व या पूर्ति को निर्धारित करने वाले तत्व निर्धारक। तो सबसे पहला है वस्तु की कीमत। जिस वस्तु की बात की जा रही है उस वस्तु की कीमत पूर्ति को प्रभावित करती है। अगर कीमत ज़्यादा होगी तो उत्पादक वस्तु की पूर्ति ज़्यादा करेंगे और कीमत कम होने पर पूर्ति वो कम करना चाहेंगे। उत्पादन साधनों की कीमतें दूसरा है हमारा। यदि साधनों की कीमतें कम होती हैं, इसका मतलब उत्पादन करने का खर्चा कम आएगा, तो इसमें वस्तुओं की पूर्ति क्या होगी, बढ़ेगी। नेक्स्ट, संबंधित वस्तुओं की कीमतें। ठीक है, स्थानापन्न वस्तुएँ हैं और पूरक वस्तुएँ, ये दोनों क्या होती हैं, संबंधित वस्तुएँ होती है। तो इन संबंधित वस्तुओं की कीमतें भी वस्तु की पूर्ति को प्रभावित करती हैं। फिर है उत्पादन की तकनीकें, प्रौद्योगिकी या टेक्नोलॉजी। अगर तकनीक में सुधार होगा तो वस्तु सेवा की पूर्ति बढ़ती है। फिर नेक्स्ट हमारा है विशेष अवसर। विशेष अवसर जैसे त्योहारों का मौसम आ गया है, ठीक है, तो उस समय मिठाइयों की जैसे पूर्ति बढ़ जाती है। तो विशेष अवसर जो होता है वो भी वस्तुओं की पूर्ति को प्रभावित करता है। जैसे अपन देखते हैं नेक्स्ट हमारा है आगतों की गुणवत्ता। ठीक है, आगतों का मतलब उत्पादन के जो साधन हैं या कच्चे माल के रूप में अपन जो भी प्रयोग कर रहे हैं, ठीक है, अगर वो अच्छे गुणवत्ता वाले हैं तो इस स्थिति में वस्तु सेवाओं की पूर्ति क्या होती है, बढ़ती है। ठीक है, तो जो कच्चा माल अपना अच्छी क्वालिटी का अगर होगा तो उत्पादन बढ़ेगा, तो वस्तुओं की पूर्ति भी बढ़ती है। और फिर परिवहन लागतें हैं, ठीक है, वस्तुएँ जो उत्पादित की गई हैं उसे एक स्थान से दूसरे स्थान पर जो खर्चा आता है लाने ले जाने का, उसे अपन परिवहन लागते हैं या यातायात लागते कहते हैं। तो ये जो परिवहन लागत अगर कम होगी तो वस्तु सेवाओं की पूर्ति बढ़ती है। तो ये सारे तत्व वस्तुओं की पूर्ति को प्रभावित करते हैं। अब ये जो पूर्ति है Supply और ये जो पूर्ति को प्रभावित करने वाले तत्व हैं, इन दोनों के बीच के संबंध को क्या कहा जाता है, पूर्ति फलन। ठीक है, पूर्ति फलन क्या दर्शाता है, वस्तु की पूर्ति और उसे प्रभावित करने वाले तत्वों के मध्य संबंध। ठीक है, कि पूर्ति कम होगी या ज़्यादा होगी वो किसका फलन है, किसके ऊपर निर्भर है, इन सभी तत्वों के ऊपर। नेक्स्ट हमारा है पूर्ति अनुसूची और पूर्ति वक्र। अब हम पढ़ेंगे पूर्ति अनुसूची या पूर्ति तालिका क्या होती है और उस तालिका से वक्र कैसे बनाए जाते हैं या पूर्ति वक्र क्या होता है। अब देखिए, पूर्ति अनुसूची और पूर्ति वक्र हमेशा क्या प्रदर्शित करते हैं, वस्तु की कीमत और पूर्ति के मध्य संबंध को। ठीक है, पूर्ति अनुसूची और पूर्ति वक्र क्या प्रदर्शित करते हैं, वस्तु की कीमत और पूर्ति के मध्य संबंध। और दोनों में क्या संबंध होता है, धनात्मक संबंध होता है। धनात्मक संबंध का मतलब यदि वस्तु की कीमत ज़्यादा होती है तो पूर्ति भी अधिक होगी, और कीमत अगर कम होती है तो वस्तु सेवाओं की पूर्ति भी क्या होती है, कम होती है। ठीक है, तो कीमत और पूर्ति के बीच में जो धनात्मक संबंध है उसको प्रदर्शित किया जाता है किसके द्वारा, पूर्ति अनुसूची और पूर्ति वक्र के द्वारा। तो हम पहला देखते हैं कि जो पूर्ति अनुसूची होती है या पूर्ति वक्र होते हैं, इनको दो भागों में बांट सकते हैं। एक तो होता है व्यक्तिगत और दूसरा होता है बाजार। मतलब व्यक्तिगत पूर्ति अनुसूची और व्यक्तिगत पूर्ति वक्र, बाजार पूर्ति अनुसूची और बाजार पूर्ति वक्र। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे व्यक्तिगत पूर्ति अनुसूची क्या होती है और फिर व्यक्तिगत पूर्ति वक्र। अब देखिए, व्यक्तिगत का मतलब हो गया, इंडिविजुअल का मतलब हो गया कि कोई एक उत्पादक या उत्पादक विशेष विभिन्न कीमतों पर किसी वस्तु की कितनी मात्रा बेचना चाहता है। जैसे मान लेते हैं कि बाजार में दो विक्रेता हैं, दो उत्पादक हैं, ए और बी।
अब वस्तुओं की कीमत जैसे अपने पास में है, माना कि दस रुपये हैं, बीस रुपये हैं, तीस रुपये, चालीस रुपये, मन से कुछ कीमतें ले ली हैं। अब इन कीमतों पर ये इतनी मात्रा बेचना चाहता है, दस रुपये पर कितनी बेचना चाहता है, सौ इकाई, बीस रुपये पर दो सौ इकाई, तीस रुपये पर तीन सौ इकाई, चालीस रुपये पर चार सौ इकाई। तो इसको क्या कहेंगे, एक की व्यक्तिगत पूर्ति हो गई है। इसी तरीके से बी जो है वो इन कीमतों पर कितनी मात्रा बेचना चाहता है, दस रुपये पर वो पचास इकाई बेचना चाहता है, बीस रुपये पर सौ इकाई, तीस रुपये पर एक सौ पचास इकाई, चालीस रुपये पर दो सौ इकाई। इसका मतलब जो व्यक्तिगत पूर्ति अनुसूची वो क्या दर्शाती है कि कोई एक उत्पादक विशेष, ठीक है, विभिन्न कीमतों पर किसी वस्तु की कितनी मात्रा बेचने को तैयार। ये संबंध जो होता है इसको तालिका के द्वारा प्रदर्शित कर दिया गया है, ठीक है, इसलिए इसको क्या कहा जाता है, व्यक्तिगत पूर्ति अनुसूची है ये। और जब इसी संबंध को अगर रेखा चित्र वक्र के द्वारा प्रदर्शित करेंगे तो क्या बन जाएगा, पूर्ति वक्र। तो जो हमारा पूर्ति वक्र है वो क्या दर्शाता है, कीमत और पूर्ति के बीच में धनात्मक संबंध को, ठीक है। तो यहाँ पे हमने पढ़ा था अभी व्यक्तिगत पूर्ति अनुसूची तालिका। अब इसी के आधार पर जैसे बाजार में दो विक्रेता थे ए और बी, तो ए का वक्र हमने ये बना दिया है, ठीक है, इन कीमतों पर ये पूर्ति की मात्रा, ठीक है, तो ऐसा वक्र बनता है ऊपर की ओर धनात्मक ढाल का। सेम ऐसा कैसा, इन कीमतों पर पूर्ति की मात्रा ले लेंगे बी की, तो बी का पूर्ति वक्र बन जाएगा, वो भी कैसा बनेगा, धनात्मक ढाल का। नेक्स्ट हमारा है बाजार पूर्ति वक्र, मार्केट Supply, ठीक है। बाजार पूर्ति में हम बाजार अनुसूची भी पढ़ेंगे, बाजार अनुसूची, और दूसरा आ जाएगा बाजार पूर्ति वक्र। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि बाजार पूर्ति अनुसूची क्या होती है। तो बाजार अनु, अनुसूची क्या प्रदर्शित करती है, बाजार पूर्ति अनुसूची को विभिन्न कीमतों पर ए बी बाजार में जितने भी विक्रेता हैं उन सभी के द्वारा कितनी पूर्ति की जाती है, समस्त उत्पादकों द्वारा विभिन्न कीमतों पर की जाने वाली पूर्ति को क्या कहा जाता है, बाजार पूर्ति, ठीक है। बाजार पूर्ति क्या दर्शाती है, विभिन्न कीमतों पर बाजार में समस्त उत्पादक किसी वस्तु की कितनी मात्रा बेचना चाहते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर अगर अपन देखते हैं इन कीमतों पर ए इतनी मात्रा बेचना चाहता है और बी इतनी मात्रा बेचना चाहते हैं। बाजार में अगर दो उत्पादक हैं तो इन दोनों के द्वारा कुल पूर्ति की जा रही है, तो इन दोनों को जोड़ लो, ठीक है, ए प्लस बी कर देंगे। जैसे हंड्रेड प्लस फिफ्टी किया वन फिफ्टी आ गया, फिर टू हंड्रेड प्लस हंड्रेड किया थ्री हंड्रेड आ गया, थ्री हंड्रेड प्लस वन फिफ्टी किया फोर फिफ्टी आ गया। इस तरीके से हमारे पास में क्या आ गया, बाजार पूर्ति।
और जब इसी बाजार पूर्ति को वक्र के द्वारा प्रदर्शित करेंगे तो क्या बन जाएगा? बाजार पूर्ति वक्र। क्या प्रदर्शित करता है बाजार पूर्ति वक्र? वस्तु की कीमत और बाजार पूर्ति के मध्य संबंध। और क्या संबंध होता है? धनात्मक संबंध होता है। इसलिए हमारा डायग्राम कैसा बनता है, वक्र कैसा बनता है? ऊपर की ओर बढ़ता हुआ इस तरीके से, ठीक है। इधर हमने कीमत ली है ओ वाई पर और इधर ली है पूर्ति की मात्रा। आगे समझ में? चलिए ठीक है। तो जब हम ये तालिका बनाते हैं, ठीक है, इधर कीमत ले ली हमने और ए कितनी पूर्ति करना चाहता है, बी कितनी पूर्ति करना चाहता है, अगर इतना सा बनाया हमने तो ये क्या है? व्यक्तिगत पूर्ति है। और इन दोनों को जोड़ लो, ए और बी की पूर्ति को, तो क्या बन जाएगा? बाजार पूर्ति अनुसूची बन जाएगी। ए का अलग वक्र बनाते हैं, बी का अलग बनाते हैं, वो व्यक्तिगत पूर्ति वक्र होते हैं। जब इन दोनों का सम्मिलित बना दिया जोड़ के तो बन जाएगा हमारा बाजार पूर्ति वक्र। अब हम पढ़ेंगे पूर्ति का नियम, ठीक है, Law of supply. अब पूर्ति का जो नियम है वो क्या बताता है? यदि अन्य बातें समान रहती हैं, अन्य बातें समान रहने पर किसी वस्तु की कीमत अगर बढ़ती है तो उस वस्तु की पूर्ति बढ़ेगी, और वस्तु की कीमत में कमी होने पर वस्तु की पूर्ति भी क्या हो जाती है? कम हो जाती है। इसका मतलब क्या हो गया कि जो पूर्ति का नियम है वो क्या बताता है? कीमत और वस्तु की पूर्ति के मध्य धनात्मक संबंध को दर्शाता है। धनात्मक का मतलब दोनों में परिवर्तन एक ही दिशा में होता है। कीमत बढ़ रही है, पूर्ति भी बढ़ रही है। कीमत कम हो गई है, पूर्ति भी कम हो गई है। आगे समझे पूर्ति का नियम क्या कहता है? क्या कहता है पूर्ति का नियम? अन्य बातें समान रहने पर किसी वस्तु की कीमत बढ़ने पर उसकी पूर्ति बढ़ती है और कीमत के घटने पर पूर्ति भी घट जाती है, ठीक है। अब हमने यहाँ पे क्या नाम ऊपर लिखा था, यहाँ पे अन्य बातें, ठीक है। तो ये अन्य बातें कौन सी होती हैं? जो हमने पढ़े थे मांग को प्रभावित करने वाले तत्व, उसमें वस्तु की कीमत के अलावा बाकी सबको क्या मान लिया गया है? स्थिर। उन सबको क्या कहा जाता है? अन्य बातें, ठीक है, जिनको मान्यता भी कह सकते हैं। तो पूर्ति के नियम में क्या क्या मान्यताएं मानी गई हैं वो हम पढ़ेंगे अब। तो पूर्ति के नियम की मान्यताएं कौन सी मान्यता हो जाएगी? पूर्ति को प्रभावित करने वाले अन्य तत्व हैं वस्तु की कीमत के अलावा, वो सब स्थिर होने चाहिए। जैसे हमने भी पढ़ा था, जैसे हम देख लेते हैं पुराना, ये पढ़ा था हमने पूर्ति को प्रभावित करने वाले तत्व। तो सबसे पहले पढ़ा था हमने वस्तु की कीमत। तो वस्तु की कीमत के अलावा बाकी सबको क्या कहा जाता है? अन्य तत्व। तो अन्य तत्व मतलब इन सब में परिवर्तन नहीं होना चाहिए। वस्तु की कीमत के अलावा बाकी सारे जो तत्व हैं क्या मान लेता है मांग पूर्ति का नियम, तो ये सब स्थिर रहने चाहिए, इनमें कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए।
अगर इनमें कोई परिवर्तन नहीं होता है तो ये जो वस्तु की कीमत है अगर बढ़ेगी तो पूर्ति भी बढ़ती है और कीमत में कमी होने पर पूर्ति भी कम हो जाती है। तो आगे समझें पूर्ति का क्या नियम है, ठीक है। तो मान्यता भी होगी हमारे यहाँ। अब इसको हम एक सारणी से एक्सप्लेन कर सकते हैं। जैसे देखिए ये वस्तु की कीमत कितनी है, दस रुपये, उसमें पूर्ति कितनी है, पचास इकाइयाँ। कीमत बढ़कर बीस रुपये हो गई तो पूर्ति भी बढ़कर कितनी हो गई है, सौ इकाइयाँ, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया, तो कीमत यहाँ पे बढ़ रही है तो पूर्ति भी क्या हो रही है, बढ़ रही है। और इसी को हम अगर रेखा चित्र से प्रदर्शित करते हैं तो वक्र हमारा ऊपर की ओर बढ़ते हुए बनेगा कि वस्तु की कीमत ओ से लेकर पी है, उसमें पूर्ति कितनी है, ओ से लेकर क्यू। कीमत बढ़कर पी वन हो गई तो पूर्ति भी बढ़कर क्या हो गई है, क्यू वन हो गई है। तो इसका मतलब क्या हुआ, कीमत अगर बढ़ती है तो वस्तु की पूर्ति भी क्या हो रही है, बढ़ रही है। यही पूर्ति का नियम कहता है। क्या कहता है पूर्ति का नियम? कीमत बढ़ने पर वस्तु की पूर्ति बढ़ती है। अब देखिए कि जो पूर्ति का नियम है वो क्यों क्रियाशील होता है, ठीक है। पूर्ति का नियम क्या कहता है कि वस्तु की कीमत अगर बढ़ती है तो उसकी Supply, पूर्ति भी क्या होगी, बढ़ेगी। तो ऐसा क्यों होता है, उसके क्या कारण है वो हम पढ़ेंगे, ठीक है। पूर्ति के नियम की क्रियाशीलता के कारण का मतलब क्या हो गया कि वस्तु की कीमत बढ़ने पर उसकी पूर्ति बढ़ती है, तो ऐसा क्यों होता है, ठीक है, उसके कारण है। तो सबसे पहला कारण हमारा है ऊंची कीमतों पर लाभ अधिक। अगर वस्तु की कीमत ज़्यादा होती है तो उत्पादकों को लाभ क्या होता है, ज़्यादा होता है। और उत्पादक जो उत्पादन करता है उसका उद्देश्य क्या होता है, लाभ कमाना, ठीक है। तो ऊंची कीमतों पर लाभ अधिक होता है, इसलिए वस्तु की पूर्ति भी क्या होती है, अधिक होती है। दूसरा, ऊंची कीमतों पर नए उत्पादक। जब वस्तु की कीमत बढ़ जाती है तो जो उत्पादक पहले किसी उस वस्तु का निर्माण नहीं कर रहे होते हैं, ठीक है, वो भी उस वस्तु को बनाने लग जाते हैं। इसका मतलब क्या हो गया कि जब कीमतें ज़्यादा होती हैं तो नए उत्पादक आ जाते हैं, और नए उत्पादक आ जाएंगे तो क्या होगा, वस्तुओं सेवाओं की पूर्ति बढ़ जाएगी। और तीसरा कारण हमारा है कि दीर्घकाल में साधनों की पूर्ति जो है उसको बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। दीर्घकाल में उत्पादन के साधनों को बढ़ाना संभव होता है। जब हम उत्पादन के साधन को बढ़ा सकते हैं तो उत्पादन को भी बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो ये हमने पढ़े हैं नियम की क्रियाशीलता के कारण। अब हमारा टॉपिक है पूर्ति में परिवर्तन, ठीक है, कि पूर्ति जैसे कम हो जाती है या ज़्यादा हो जाती है, तो इसका अध्ययन अपन दो तरीके से करेंगे, ठीक है। हम इसका अध्ययन दो तरीके से कर सकते हैं। तो फर्स्ट हम पढ़ने वाले हैं पूर्ति मात्रा में परिवर्तन, ठीक है, पूर्ति मात्रा में परिवर्तन। तो पूर्ति मात्रा में जो परिवर्तन होता है वो किससे कहेंगे, सबसे पहले हम उसकी परिभाषा पढ़ेंगे। तो अभी हमने पढ़ा था पूर्ति को प्रभावित करने वाले तत्व, ठीक है, तो उसमें मैं आपको ले चलता हूँ, वहाँ से मैं समझा देता हूँ, फिर हम यहाँ पढ़ेंगे।
तो देखिए, ये जो वस्तु की पूर्ति को प्रभावित करने वाले तत्व हैं, इनको अपन दो भागों में बांट देते हैं। एक तरफ तो ले लेते हैं हम वस्तु की कीमत, एक तरफ क्या ले लिया हमने, वस्तु की कीमत, और दूसरी तरफ हमने ले लिया बाकी अन्य तत्व। ठीक है, बाकी सारे जो अन्य हैं उनको हमने एक तरफ ले लिया है, एक तरफ हमने ले लिया है वस्तु की कीमत को। अब देखिए, पूर्ति में परिवर्तन किन कारणों से होता है, इन सभी के कारणों से होता है। ठीक है, ये जो हमने सात पॉइंट लिख रखे हैं, इन सभी के कारण पूर्ति में परिवर्तन हो सकता है। लेकिन हमने क्या किया, इनको दो भागों में बांट दिया। एक तरफ क्या लिया, वस्तु की कीमत, और दूसरी तरफ क्या लिया, बाकी सारे जो तत्व हैं वो। अब जब वस्तु की कीमत में परिवर्तन के कारण पूर्ति में परिवर्तन होता है तो उसको कहा जाएगा पूर्ति मात्रा में परिवर्तन। ठीक है, आगे समझ में, वस्तु की कीमत में परिवर्तन से अगर पूर्ति में परिवर्तन होगा तो उसको क्या कहेंगे, पूर्ति मात्रा में परिवर्तन। और दूसरा, यदि इन अन्य तत्वों के कारण पूर्ति में परिवर्तन होगा तो उसको कहा जाएगा पूर्ति वक्र में शिफ्ट। ठीक है, उसमें पूर्ति वक्र क्या होगा हमारा, खिसक जाएगा, दाएँ ओर भी खिसक सकता है, बाईं ओर भी खिसक सकता है। ठीक है, अब कैसे होता है वो हम पढ़ते हैं, तो चलिए हम उसी पॉइंट पर चलते हैं। ये देखिए, अब फर्स्ट पॉइंट हमारा है पूर्ति मात्रा में परिवर्तन। तो अभी बताया था मैंने पूर्ति मात्रा में परिवर्तन क्या होता है, जब वस्तु की कीमत में परिवर्तन के कारण पूर्ति घटती है या बढ़ती है तो उसको कहा जाएगा पूर्ति मात्रा में परिवर्तन। इसमें दो स्थितियां हो सकती हैं। फर्स्ट हमारी है पूर्ति में विस्तार और दूसरा होगा पूर्ति में संकुचन। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं पूर्ति में विस्तार क्या होता है। ठीक है, ये देखिए पूर्ति में विस्तार क्या होगा। हम यहाँ बोल रहे हैं पूर्ति मात्रा में जो परिवर्तन है वो किस कारण से होता है, कीमत के कारण। जब वस्तु की कीमत बढ़ती है तो उस वस्तु की पूर्ति भी क्या होगी, बढ़ जाएगी। तो इसको क्या कहा जाएगा, पूर्ति में विस्तार। ठीक है, और इसको हम इस डायग्राम से बता सकते हैं। ठीक है, जब वस्तु कीमत कितनी है ओ से लेकर पी है, उसमें पूर्ति कितनी है ओ से लेकर क्यू। कीमत बढ़कर पी वन हो गई है तो कीमत बढ़ने से पूर्ति बढ़कर कितनी हो गई है, क्यू वन। तो कीमत बढ़ने से पूर्ति बढ़ गई तो इसको क्या कहा जाता है, पूर्ति में विस्तार। आगे समझ में, इसका जस्ट अपोजिट होता है पूर्ति में संकुचन। जब वस्तु की कीमत अगर कम हो जाती है तो उसकी पूर्ति भी क्या होती है, कम। तो कीमत घटने से पूर्ति घट जाती है, इसको कहा जाता है पूर्ति में संकुचन। और इस स्थिति को हम इस डायग्राम से बता सकते हैं।
ये हमारा डायग्राम है। ये वस्तु कीमत है ओ से लेकर पी और पूर्ति कितनी है ओ से लेकर क्यू है। जब कीमत कमी हो गई, P1 हो गया है, तो कीमत के घटने से वस्तु की पूर्ति भी घट गई है। तो कीमत घटने से पूर्ति घट गई है, इसको क्या कहा जाएगा? पूर्ति में संकुचन। आ गया समझ में? पूर्ति में विस्तार और संकुचन क्या होता है? पूर्ति में विस्तार और संकुचन किस कारण से होता है? कीमत में परिवर्तन के कारण। इसमें पूर्ति को प्रभावित करने वाले अन्य तत्व स्थिर रहते हैं। चलिए नेक्स्ट हमारा है पूर्ति वक्र में परिवर्तन या पूर्ति वक्र में शिफ्ट। अब आ गया होगा आपको अच्छे समझ में ये जो होता है वो किस कारण से होता है? कीमत के अतिरिक्त अन्य तत्वों के कारण। ठीक है, कीमत के अतिरिक्त जैसे अन्य कारक तत्व कौन से हो सकते हैं? तकनीकी है, प्रौद्योगिकी, संबंधित वस्तु की कीमतें, कर नीति हो सकता है, विशेष अवसर हो सकते हैं। ठीक है, जो हमने अन्य तत्व पढ़े हैं उनमें से किसी के भी कारण हो सकता है। तो फर्स्ट स्थिति इसमें हमारी है पूर्ति में वृद्धि, इंक्रीज इन Supply. तो इसकी क्या परिभाषा होगी कि वस्तु की कीमत के स्थिर रहने पर, ठीक है, कीमत के स्थिर रहने पर अगर वस्तु की पूर्ति बढ़ जाती है तो उसको क्या कहा जाएगा? पूर्ति में वृद्धि कहा जाएगा। ठीक है, अब देखो यहाँ पे कीमत तो स्थिर है, तो पूर्ति बढ़ने के क्या कारण हो सकते हैं? अन्य कारण हो सकता है कि उत्पादन की जो तकनीक है, टेक्नोलॉजी, उसमें सुधार हो जाए, या सरकार की जो नीति है, टैक्स है, उसमें परिवर्तन हो जाए, संबंधित वस्तु की कीमत में परिवर्तन हो जाए, साधनों की कीमत कम हो जाए, नए साधन आ गए। ठीक है, तो ये कुछ भी हो सकता है। इन कारणों से अगर पूर्ति बढ़ जाती है तो हम कहेंगे इसे पूर्ति में वृद्धि होती है। और इस स्थिति में हमारा जो पूर्ति वक्र है वो क्या होगा? दाईं ओर शिफ्ट हो जाएगा। ठीक है, जैसे ये देखते हैं हम, ये वस्तु की कीमत कितनी ओ से लेकर पी और पूर्ति है ओ से लेकर क्यू। अब इसी कीमत पर, कीमत क्या हो, ओ से लेकर पी, इसी कीमत पर पूर्ति बढ़ जाती है तो हमारा पूर्ति वक्र इधर दाईं ओर शिफ्ट हो जाता है। ठीक है, पहले हमारा वक्र था एस एस और बन गया ये एस वन एस वन। तो जब पूर्ति वक्र दाईं ओर शिफ्ट होता है तो वो क्या दर्शाता है? पूर्ति में वृद्धि को दर्शाता है। इसमें कीमत क्या होती है? स्थिर। दूसरी स्थिति है इसकी अपोजिट, पूर्ति में कमी। तो पूर्ति में कमी क्या होती है? जब वस्तु की कीमत के स्थिर रहने पर अन्य तत्वों में परिवर्तन के कारण अगर वस्तु की पूर्ति घट जाती है तो उसको कहा जाता है पूर्ति में कमी। अब पूर्ति घटने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं। हो सकता है कि उत्पादन की जो टेक्नोलॉजी है, तकनीकी, वो पुरानी हो गई हो, सरकार ने टैक्स बढ़ा दिए हों, उत्पादन की लागत बढ़ गई हो, उत्पादन के जो साधन हैं वो आसानी से उपलब्ध नहीं हो रहे हैं, ठीक है, महंगे हो गए हैं, तो ये बहुत सारे कारण हैं। इन कारणों से क्या हो सकता है, पूर्ति में कमी हो सकती है। और पूर्ति में जब कमी होती है तो हमारा पूर्ति वक्र बाईं ओर शिफ्ट हो जाता है, ठीक है। जैसे हम प्रारंभिक स्थिति में देखते हैं वस्तु कीमत ओ से लेकर पी है और पूर्ति कितनी है, ओ से लेकर क्यू। अब इसी कीमत पर अगर पूर्ति घट जाती है तो हमारा पूर्ति वक्र बाईं ओर खिसक जाता है, ठीक है, और नया संतुलन आ गया यहाँ पे। तो वस्तु की पूर्ति ये जो घट गई इसको क्या कहा जाएगा, पूर्ति में कमी। तो आ गया सुनो दोस्तों, या हम चाहें यहाँ पे कोई संख्यात्मक उदाहरण ले सकते हैं कि ये वस्तु की कीमत है, ये है पूर्ति है। वस्तु की कीमत दस रुपये है, उसमें पूर्ति कितनी है, सौ इकाइयाँ। कीमत दस रुपये है और पूर्ति बढ़ के कितनी हो गई है, एक सौ बीस। तो कीमत के स्थिर रहने पर अगर पूर्ति बढ़ जाती है तो उसको क्या कहा जाएगा, पूर्ति में वृद्धि, ठीक है। माना कि हमने ले लिया है वस्तु की कीमत है दस रुपये, उसकी पूर्ति है सौ इकाइयाँ। कीमत दस रुपये है, उसी कीमत पर अगर पूर्ति घटकर नब्बे इकाई हो जाए, कम हो गई पूर्ति, कीमत वही स्थिर है, तो इसको क्या कहा जाएगा, पूर्ति में कमी। लास्ट हमारी है कि वस्तु की कीमत दस रुपये है, उसमें उसकी पूर्ति है सौ इकाइयाँ। कीमत बढ़ के बीस हो गई है तो पूर्ति बढ़ के कितनी हो गई है, एक सौ बीस। इसको क्या कहा जाएगा, पूर्ति में विस्तार, ठीक है। ये पूर्ति में विस्तार है। और पूर्ति में संकुचन क्या होता है, यदि कीमत दस रुपए है, पूर्ति कितनी है, सौ इकाइयाँ। कीमत कम हो गई है पाँच, तो पूर्ति भी कितनी हो गई है, पचास। तो कीमत घटने से पूर्ति घट गई, तो इसको क्या कहा जाता है, पूर्ति में संकुचन, ठीक है दोस्तों।